आदेनियतिक जी, देश के नागरीकों के लिए कैसा सोचते थे, मैं जानता हूँ, मैं नाम बोलते हूँ उनको ज़रा चुबन होगी, लेकिन 15 अगस्त, लाल की ले से, प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था, वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ, लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था, वो पढ़ रहा हूँ, नहरू जी ने, उन्हेंने कहा था, हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है, हम इतना काम नहीं करते, जितना की ये रोप वाले, या जपान वाले, या चीन वाले, या रूस वाले, या अमेरिका वाले करते हैं, इने रूजी लाल के लिए से बोल रहा है, यह ना समझे, यह ना समझे, यह ना समझे, कि वह कौमे, कोई जादू से खुशाल हो गई, वो मैनत से हुई है, और अक्ल से हुई है, यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं, भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं, यानि, यानि नहरू जी, यानि नहरू जी की भारतियों के प्रती सोच थी, कि बारतिया आलसी है नेरु जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कम अकले के लोग होते हैं और आदनी अद्दक जी आदनी अद्दक जी इंद्राजी की सोच भी उससे जादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल किले से लाल किले से पंद्रा अगस को कहा था लाल किले से पंद्रा अगस को इंद्राजी ने कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पुरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गर्स्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखते के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस का एकदम सटी का आकलन होना किया कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसाही समझते थे और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है मानिय अद्धिक जी मानिय अद्धिक जी मानिय अद्धिक जी का विश्वाद हमेशां शुरप एक परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले बानुमती का कुनबा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलो रहे करने लग गए कॉंग्रेस के लोगों ने नया नया मोर्टर मेकेनिक का काम सिखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ग्यान तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूँ है अलाइन्स का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया अलाइन्स का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया